जो आप रौदर रूप गंदक नदी के देख रहे हैं यह तस्वीर सारण जिले के लगुनिया गाउं के है जहां कई फूस पलानी नदी में बहच चुका है लोग डर से अपने घर को तोर कर समान लेकर सुरक्षि अस्थान पर जा रहे हैं अब तक 500 एकर से अधिक जमिन कट चुका है कई फूस पलानी बह चुका है लोग सुरक्षि जा पर अपने गाय भैस को लेकर जा रहे हैं लोगों में काफी डर बना हुआ है आप तस्वीर में इस वक्त मुझूद है हम मखेर पर्खंड के लगुनिया गा में जो पानी उया था बार का पानी आया था यहा पानी तो लोट रहा है आप देख सकते हैं लेकिन काफी यहां के गरामिनrà च्छति हो रहा है काफी तेजी से कटा हो रहा है और कई घर कट चुका है लोग काफी द और यहां के लोग भी मुझूद है काफी डर्रे समय हुए हम लोगों से बात करेंगे यह पहले यह से बड़ा कॉप काटाव भरे कब से कब से कब सब्सक्राइब को करना बाग ने इतना बुरा काटाव अभी होता है पानी घटा था था कटाव सुरह हो जाता है पानी बड़ी ते कटाव सुरह ना होई तो डर बनलबा की पूरे हम निके 28 तीस घर होते बाई बचय का पोजिसन में नहीं खे अभी काटना घर समाग लही काटाव में अभाई खार यह घर गीड़ बाई यह तो गीड़ बाई अधर में अधर तावान एंगाता है था था पुरूआ सब समां ट्रेक்टर पर गोड़ाता है प्रों का चाहतने रूग चाहतने रूगा कि सरकार के सुद्द हैं कि हम लोगा जूपरवार में जमीर भी नहीं है कि घर मना सकते रूआ उप्शार लोग ब्वास्ता करता है ल बाबा मौझूद है बाबा मुतलब का छोती होता छोड़ दी देखिए मेरा जन्म धरती है और लोग परोश के सब लोग हैं दर्वेश भाई लोग हैं सब लोग का मकान है आए कट रहा है मेरा जन्म धरती साब मैं पासपती रहा हूं सब लोग बेचेन हैं अपना वुषा इधर उधर कर रहे हैं लेकिन जटी गरस होना है मतलब काटाव तेजी और नीचा तक है अब तक कितना जमीन कट गया जमीन कट गया करीब करीब जमीन कर जमीन तो जादा कट गया 500 अब इधर कटा है घर पर कट रहा है घर कट रहा है ज़ा है इसी कि ये मुझे डर बना हुआ है अब इसका राहत चाह रहे हैं कि कैसे राहत हम लोगों का बंचे जन्मधरती ये कैसे बंचे इसी राहत में हम लोग है तो अभी तक परसासन के और से कुछ यहां परसासन बोरा उड़ा गिरा हुआ है लेकिन अभी कोई जालूल कुछ गिराया नहीं गया है लेकिन देखें कब तक गिरता है पासपती राय मेरा नाम है घर लगुणियां यहाँ पर कई फूष्पलानी का घर था जो कट चुका है जिसके वज़़ा से लोगों में डर बना हुआ है काफी नजदीक यहाँ पर घर है घर भी लोग तोर कर रहे हैं तो कही ना कहीं देखा जाये तो इस गाउन के लोगों के लिए काफी डर बना हुआ है नेपाल से जो पानी आया था अब जाते बक्त काफी नुकसान पहुचा रहा है जिसके वज़ा से छप्रा के मकेर परखंट अंतरगात लगुनिया गाउं के लोगों में काफी डर बना हुआ है विसाल कुमार लोकल एटीन छप्रा